क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो date sheet आते ही थोड़ा सा खुश हुए थे, बट क्योंकि अब date sheet आए हुए थोड़ा सा समय हो गया है और हम उसके हिसाब से कोई तैयारी नहीं कर रहे, इसलिए और ज्यादा कंफ्यूज हो गए हैं। तो hi guys, welcome back to another video of Commerce Champion. आज date sheet के हिसाब से एग्जैक्ट डे टू डे पढ़ाई के बारे में बात करेंगे, कौन से सब्जेक्ट को कितना पढ़ना चाहिए। वीडियो स्ट्रिक्टली commerce के लिए है, सो commerce के अलावा जितने भी हैं कृपया करके आप वीडियो को हटा दें, that's all I can do. तो बालकों, अभी कुछ दिन पहले सीबीएसई ने Term 2 की date sheet जो है वो लॉन्च कर दी। Date sheet में क्योंकि हमारे एग्जाम जो है वो अगर आपके पास हिंदी है तो 2 मई से है और इंग्लिश है तो 13 मई से है, हमको लगा कि भाई बहुत समय बाकी है, पर अब फिलहाल date sheet आए हुए 3-4 दिन निकल चुके हैं और हमारी तैयारी वापस से ठप हो चुकी है, है कि नहीं? तो आज जो है हम इस date sheet के हिसाब से बात करते हैं कि भैया क्या पढ़ना चाहिए, क्यों पढ़ना चाहिए और आप क्या सोच रहे हैं। ठीक है जी, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर मैं आज की बात करूं तो अंदाजन हम ये मान के चलते भाई होली दिवाली सब निकलने तो, तो हम मानते हैं कि 20 मार्च के आसपास जो है आप पढ़ाई को लेकर थोड़ा सा सीरियस होंगे, क्योंकि अब जो है आपके प्रैक्टिकल्स अंदाजन खत्म होने वाले हैं या खत्म हो चुके होंगे, मेजरली काफी सब्जेक्ट हो गए। ठीक है, सो 20 मार्च के आसपास आप पढ़ाई करना शुरू करेंगे और मैं मान रहा हूं कि आपके पास इंग्लिश पहला सब्जेक्ट है, ठीक है, हिंदी है तो अच्छी बात है, पर इंग्लिश पहला सब्जेक्ट है। तो एक चीज का ध्यान रखना, जो सबसे बड़ी गलती हम लोग कर देते हैं वो ये है कि हम सोचते हैं कि जो इनके बीच का गैप है ना, इस गैप के अंदर पढ़ाई कर लेंगे। तो भाई एक चीज सुन लो, गैप के अंदर पढ़ाई सिर्फ फर्स्ट एग्जाम की होती है। कब? सिर्फ फर्स्ट एग्जाम की होती है। सिर्फ पहला एग्जाम होगा जो कि इन गैप पढ़ा जाएगा, इसके अलावा किसी भी एग्जाम की तैयारी आप लोग गैप के अंदर नहीं करेंगे। बट हाँ, क्योंकि हम ये मान रहे हैं कि अगर आपके पास हिंदी भी है, इंग्लिश भी है, तो आपके पास यहां अंदाजन करीब 10 दिन का एक एवरेज टाइम पीरियड है, तो आप इंग्लिश को अभी छोड़ सकते हैं, ऐसी कोई दुविधा वाली बात नहीं आएगी, क्योंकि 10 days is quite a long period of time. ठीक है, तो अगर हम इंग्लिश को यहां पर हटा देते हैं कि भाई इंग्लिश जो है वो आपको 1 मई से 2 मई से 3 मई के आसपास पढ़ाई शुरू करनी है, तो बचते हैं बाकी सभी सब्जेक्ट। ठीक है, और अगर मैं मई को यहां से हटा देता हूं तो आपके पास जो समय बचता है बालकों वो है 20 मार्च से लेकर 1 मई से ऐसा, ठीक है, अब जो ये 1.5 महीने का यानी कि अंदाजन करीब 40 दिन का समय बचा है, इन 40 दिनों के अंदर आपको कौन सा सब्जेक्ट पहले पढ़ना है इसके बारे में आप लोगों ने अब तक सोचा नहीं होगा। हम कंफ्यूज है बेसिकली कि कौन से सब्जेक्ट को अभी पढ़ेंगे, कौन से सब्जेक्ट को बाद में देखेंगे। तो देखो बहुत सिंपल है, अगर आप इस date sheet को थोड़ा सा गौर से देखें तो यहां पर आपको पहले एक्सरसाइज करना है कि गैप्स कितने हैं। अगर मैं बात करूं इंग्लिश से बिजनेस के दिन, तो यहां सिर्फ 3 दिन का गैप है। ठीक है, 3 दिन के गैप के अंदर आप लोग क्या कर रहे होंगे, बहुत सिंपल है। आज की वीडियो बहुत ज्यादा जरूरी है बालकों, तो इसको देखना और पूरी देखना क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट है। तो 3 दिन के गैप को अगर मैं डिस्ट्रीब्यूट करूं तो एक दिन आप करोगे कॉन्सेप्ट, ठीक है, जिसमें आप वन शॉट वगैरह देख रहे होंगे। एक दिन आप कर लोगे उसके क्वेश्चंस और तीसरे दिन आप करोगे कंप्लीट रिवीजन। तो ये तीन दिन आपके पैक है, आपको सांस लेने का भी समय नहीं मिलने वाला है, ठीक है। अगर मैं बात करूं बीएसटी से अकाउंट्स के बारे में, तो यहां पर आपके पास अंदाजन रहेंगे पांच दिन। इन पांच दिनों के अंदर तीन दिन आपका कोर्स होगा, दैट्स फॉर श्योर, से यस नो, क्योंकि आपके पास थ्री डायमेंशन है। एक है तुम्हारा पार्टनरशिप का, दूसरा है कंपनी का, तीसरा है कैश फ्लो का। तो it will definitely gonna take three days, ठीक है जी। एक दिन तुम करोगे क्वेश्चन कंबाइंड और आखिरी दिन तुम करने वाले हो रिवीजन। यहां पर अगर हम पकड़े इकोनॉमिक्स में तो यहां चार दिन का गैप है, दो दो दिन तुम नहीं देने वाले हो, तुम देने वाले हो एक दिन इसको और दो दिन इसको। एक दिन दोगे तुम मैक्रो को, दो दिन दोगे इंडियन इको को, और एक दिन दोगे तुम कंप्लीट को, ठीक है। फिजिकल और आईपी एज यूजुअल आप बाकी सभी करेंगे। तो यहां पर सबसे पहली चीज जो आपको देखने को मिली कि जब हमारे पास गैप होगा ना, तो इस गैप में हम लोग कुछ नहीं कर सकते। हम लोगों के पास पहले से प्री डिसाइडेड है कि इस गैप के अंदर आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। हम टस से मस नहीं हो सकते, कुछ नया नहीं सीख सकते। समझ में आ रही है मेरी बात? तो यहां पर जो 40 दिन आप लोगों के पास बचे हैं ना, इसमें दो काम करना। पॉइंट नंबर एक जो आपको करना है वो है ये, एक सेकंड वालों को, हाँ, दो काम आपको करने हैं इन 40 दिनों के अंदर। सबसे पहला जो काम है वो है आपको कोर्स का कंप्लीशन करना है एट एनी कॉस्ट, ठीक है। सबसे पहले आप कोर्स के कंप्लीशन में लग जाओ, साम दाम दंडभेद कैसे ही कर लो, भले एक बार ऊपर ऊपर से कर लो, पर कर जरूर लेना। ऐसा कुछ भी मत छोड़ना जो कि नया पढ़ रहे हो, क्योंकि देखो एक चीज समझ लो, बहुत समझदार लोग हैं इस दुनिया में, वो तुम्हें ये चीज बताएंगे कि एग्जाम के बीच में कुछ नया नहीं पढ़ना, जितना पुराना पढ़ा हुआ उतना ही पढ़ लो, ठीक है। बट एक चीज समझ लो, कुछ भी छोड़ोगे ना तो नंबर कटने वाले हैं। तो इसलिए इट्स बेटर कि आप अभी कोर्स को एटलीस्ट एक बार कवर कर लो, कंप्लीट कवर कर लो। और दूसरा काम ऐसे करो कि देखो इसको है ना, अगर मैं सिर्फ ओवरव्यू कर लूं तो क्या होगा, सिर्फ ऊपर ऊपर से देख लूं, तो इसको करना और नहीं करना दोनों व्यर्थ है, दोनों एक बराबर है। तो यहां पर जब भी आप कोर्स करोगे प्लीज मेक श्योर कि आपका सब्जेक्ट कैसा है, क्या वो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है, मतलब अकाउंट्स है, मैथमेटिक्स है, या फिर आपके पास जो है थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है। ये दो चीजों को पहले समझना। अगर आपके पास न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स है तो आप हर चैप्टर के एटलीस्ट पांच से दस न्यूमेरिकल्स एक फेयर कॉपी के अंदर कवर कर लें। पांच से दस न्यूमेरिकल एक फेयर कॉपी के अंदर कवर कर लें अकाउंट्स के अंदर। और अगर आपके पास मैथमेटिक्स है तो प्लीज मेक श्योर कि आप लोग जो तैयारी करेंगे, इसमें शायद मैथमेटिक्स का शेड्यूल मैंने नहीं डाला है, ठीक है, जो मैथमेटिक्स के अंदर है वो हर एक्सरसाइज में से आप पांच से दस क्वेश्चन जो है एक फेयर कॉपी में करके रख लें। फेयर कॉपी में क्यों करना है वो बताऊंगा अभी, ठीक है। अगर आपके पास थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है तो please write down summary in your own words, ठीक है। समरी को आप अपनी लैंग्वेज में लिखना शुरू कर दो, बहुत जरूरी है।
ठीक है, अब आप बोलोगे सर ये तो किताब के पीछे मिल जाएगी, जब किताब के पीछे मिल रही है तो हम क्यों ही दिमाग लगाएं, फैक्ट बात है। पर स्टिल एक बार अपने हाथों से लिख लो ताकि उसको चलते फिरते ना हम पढ़ ले। You can use sticky notes if you want, ठीक है, अलग अलग तरह के जो महिलाएं हैं वो इस्तेमाल कर सकती हैं, वो थोड़े ज़्यादा उसको बेहतर तरीके से एफिशिएंटली इस्तेमाल कर पाती हैं, हम लोग नहीं कर पाते, हम जिद्दड़ आदमी फाड़ फूड़ के फेंक देंगे। ठीक है, तो अगर चाहिए तो आप अलग अलग कलर के स्टिकी नोट लगा लो और उससे भी काम किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं तो इसके बाद पहला तो हो गया आपका कोर्स कंप्लीशन। कोर्स कंप्लीशन होने के बाद जो सेकंड काम आपको करना है वो है क्वेश्चंस। ये बहुत ज्यादा जरूरी है बालक, इस बात को ध्यान रखना। देखो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट के अंदर तो हम समझते हैं कि यार कोर्स कंप्लीशन का मतलब हो गया कि आपने क्वेश्चन कर लिया, ऑब्वियसली बात है, दोनों एक ही बराबर है। बट जब थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में आते हैं तो हम क्या करते हैं, ज्यादातर सिर्फ इसको है ना ऊपर ऊपर से रीड कर लेते हैं, और रीड करने से सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है, नुकसान ये हो जाता है कि हम पढ़ा हुआ भूल जाते हैं। ऑब्वियसली बात है, मुझे नहीं पता कि मैंने इससे पहले दो वीडियो कौन सी देखी थी यूट्यूब पर, तो मैं कहीं कोई इस चैप्टर को याद रखूंगा, ऑब्वियसली बात है, फैक्ट बात है। ठीक है, तो जब आप थ्योरेटिकल सब्जेक्ट करो ना तो प्लीज मेक श्योर कि आप उसके क्वेश्चन जरूरी कर लो, कुछ आठ दस क्वेश्चन हर चैप्टर के निकाल लो जिससे वो चैप्टर पूरा का पूरा कवर हो रहा। ठीक है, जैसे ही आप वो निकाल लोगे ना आपका काम बहुत आसान भी हो जाएगा। एंड साथ साथ में जब आप रिवाइज करोगे, यानी कि इस समय इस समय जब हम यहां आएंगे ना, ये जो गैप्स है, इन गैप्स में जब आप क्वेश्चन करोगे ना तो उन्हीं क्वेश्चन को आप बार बार देख सकते हो। जब आप आ, कुछ भी पढ़ाई कर रहे हो, आपके पास एक मटेरियल होगा जो कि आपने अपनी तरह लिखा है, तो हमारा दिमाग जो है उसको काफी अच्छे तरीके से रिकॉल कर लेगा। ठीक है, अब समझो जो मैंने आपको बोला था कि पांच दस क्वेश्चन एज अ फेयर रखना अपनी जेब में, वो इसलिए बोला है क्योंकि क्या होता है जब भी हम रिवीजन करते हैं ना तो हम कोशिश करते हैं कि फटाफट कोर्स खत्म हो, बट एटलीस्ट देखो एक प्रॉब्लम सबके साथ आती है, वो प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम कोर्स जल्दी करने का प्रयास करते हैं कुछ ना कुछ छूट जाता है। तो हम क्या कर रहे हैं, पांच दस क्वेश्चन हर चैप्टर के, if you are going through accounts और मैथ्स में जा रहा हो तो हर एक्सरसाइज के पांच दस क्वेश्चन हमने जब अलग से करके रख लिए ना, तो दो तीन क्वेश्चन तो आपने अपनी इच्छा से चलो पूरे पूरे सॉल्व करे, उसके बाद जब हम आलस में आ जाएंगे ना कि यार नहीं करना है, तो आप वो दस क्वेश्चन उठा लो और उसको एक बार रीड डाउन कर लो पूरा का पूरा। तो उससे क्या होगा, हमें ये तो कंफर्मेशन हो जाएगा कि भाई एक्सरसाइज पूरी हो गई और एटलीस्ट हमने कुछ छोड़ा नहीं है और पूरी तरीके से कवर किया। देखो 40 दिन है तुम्हारे पास, अभी तुम्हारे ऊपर है कि तुम उसको कैसे यूटिलाइज करते हो। Either you utilize it in the best possible manner या फिर तुम उसको खराब कर दोगे। एक चीज का याद रखना, इन गैप्स के बीच में कुछ नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं होने वाला। सो पहले से तैयार हो जाओ। और अगर आपने मेरी पुरानी वाली वीडियो देखी जिसमें मैंने बताया है कि कैसे आप लोग कर सकते हो, तो आप लोगों के पास है ना एक टाइम टेबल बन गया होगा, आप लोगों के पास एक है ना पूरा टाइम टेबल बन गया होगा, यानी कि एक पूरा कैलेंडर बन गया होगा, जिस कैलेंडर को हम रोज कट कर रहे हैं। अगर आप लोग उसको कट कर रहे हो तो मजे वाली बात है, तुम लोग बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रहे हो। और अगर अब तक आपने कट नहीं किया है तो मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको एक बार देखो और उसको यूज करो, क्योंकि वो करने के बाद आप लोगों को कोर्स कभी नहीं बचने वाला है। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी दिक्कत को परेशानी है तो कमेंट सेक्शन में बता देना। डिस्क्रिप्शन में commerce किंग की पूंजी, एक ऐसा आ, कहते हैं हम गूगल शीट हमने लगा रखी है जिसके अंदर आपको नोट्स, एमसीक्यू, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब कुछ मिल जाएगा रिगार्डिंग एवरी सिंगल चैप्टर। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। कोई दिक्कत को परेशानी हो जरूर बताएं। टिल then guys, ये नया चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर दें। कोई भी प्रॉब्लम हो तो जरूर बताएं। वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। टर्म वन में फोड़ा था, Term 2 में और फोड़ेंगे। Till then keep on watching.